नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग AutoCAD के इंटरफेस के बारे में जान लेंगे। तो सबसे पहले जब आप लोग AutoCAD या AutoCAD LT को स्टार्ट करेंगे तो ये ऐसा वेलकम स्क्रीन आपको दिखेगा। ये हमारा क्रिएट विंडो है। यहाँ क्लिक करके हम नए ड्राइंग को स्टार्ट कर सकते हैं। यहाँ कुछ प्री डिफाइंड टेम्पलेट्स आपको मिलेंगे, इनके बारे में हम लोग बाद में जानेंगे। यहाँ हमें कुछ रिसेंट डॉक्यूमेंट्स मिलेंगे जिन्हें हमने रिसेंटली एक्सेस किया होता है, और यहाँ से Autodesk में साइन इन कर सकते हैं। यहाँ बाएं तरफ लर्न स्क्रीन है, तो इस एरो में हम क्लिक करते हैं। यहाँ हमें AutoCAD LT के इस वर्जन में जो भी अपडेट्स हुए हैं उसके बारे में जानकारी मिल जाएगी। यहाँ कुछ गेटिंग स्टार्टेड वाले वीडियोस हैं, आप चाहे तो इन्हें प्ले करके देख सकते हैं। यहाँ कुछ टिप्स वगैरह, और यहाँ से आप Autodesk के कुछ सपोर्ट वगैरह ले सकते हैं। तो फिर से क्रिएट स्क्रीन में चलते हैं और ड्राइंग को स्टार्ट करने के लिए यहाँ स्टार्ट ड्राइंग पे क्लिक करते हैं। तो ये हमारा एक ड्राइंग विंडो खुल चुका है। ये टॉप लेफ्ट कॉर्नर में आप देख सकते हैं ALT लिखा हुआ है। इसे हम लोग एप्लीकेशन मेनू या फिर एप्लीकेशन बार कहते हैं। इस पर हम अगर लेफ्ट क्लिक करते हैं तो आप देख सकेंगे कुछ बेसिक से फंक्शंस यहाँ अवेलेबल है, जैसे कि कोई नया ड्राइंग स्टार्ट करना हो, किसी एग्जिस्टिंग ड्राइंग को ओपन करना हो, ड्राइंग्स को सेव करना हो, इंपोर्ट, एक्सपोर्ट या फिर प्रिंट वगैरह कराना हो। फिर नीचे ड्राइंग यूटिलिटीज़, और यहाँ दाएं तरफ जो भी रिसेंट डॉक्यूमेंट्स हमने एक्सेस किए रहते हैं वो दिखते हैं, और यहाँ नीचे ऑप्शंस है। और इसके ठीक दाएं तरफ ये क्विक एक्सेस टूल बार है। यहाँ सारे सेम फंक्शंस है जो कि एप्लीकेशन मेनू में हमने देखा था, बस यहाँ से हम इन्हें एक ही क्लिक में एक्सेस कर सकते हैं, इसीलिए इसे क्विक एक्सेस टूल बार कहते हैं। यहाँ से हम इसे कस्टमाइज भी कर सकते हैं। इन फंक्शंस को चाहे तो हम यहाँ ऐड कर सकते हैं, जैसे कि वर्कस्पेस पर क्लिक करते ही यह यहाँ ऐड हो चुका है। आप फिर से इसको यहाँ से हटा भी सकते हैं, और आप चाहे तो किसी भी टूल को भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। बस आपको टूल पर राइट क्लिक करना है और add to quick access tool bar कर देना है। ये हमारे डिफरेंट टैब्स हैं, और ये जो पूरा पोर्शन मैं अभी दिखा रहा हूँ इसे रिबन कहते हैं, और रिबन के अंदर आपको कुछ वर्टिकल लाइंस दिखेंगे। तो एक लाइन से दूसरे लाइन तक इस पार्ट को हम पैनल्स कहते हैं। ये हमारा ड्रॉ पैनल, ये मॉडिफाई पैनल, ये एनोटेशन पैनल, डिफरेंट टैब्स के डिफरेंट पैनल्स, और पैनल्स के अंदर ये सारे टूल्स।
ये हमारे ड्राइंग टैब्स हैं। हम एक टाइम पे कई सारे टैब्स को एक साथ खोलकर उन सब पे काम कर सकते हैं। दाएं तरफ इसे हम नेविगेशन बार या नैव बार कहते हैं। ड्राइंग को नेविगेट करना हम माउस फंक्शन से ही सीखेंगे। यह नीचे हमारा कमांड लाइन है, ये कमांड इनपुट्स दिखाता है। और ये अगर गलती से आपका हट जाए तो आपको अपने कीबोर्ड से कंट्रोल की को प्रेस करके नाइन की को प्रेस करना है, ये वापस से रिस्टोर हो जाएगा। और नए यूज़र्स को हमेशा अपनी आंखें कमांड लाइन पर बनाए रखनी होगी। ये हमारा मॉडल स्पेस है और ये हमारा लेआउट स्पेस है। यहाँ हम टाइटल ब्लॉक वगैरह ऐड कर ड्राइंग को प्रॉपर स्केल कर प्रिंट वगैरह ले सकते हैं। ये नीचे स्टेटस बार है जहाँ बहुत से इंपॉर्टेंट फीचर्स है जिन्हें हम अगले वीडियोस में जान लेंगे।